Radhe Radhe friends, welcome to my YouTube channel Best Knowledge. First of all, please don't forget to like and comment my videos. So जैसा कि आपको वीडियो में दिख भी रहा होगा, B S C six semester maths का chapter number eleven assignment का लेक्चर नंबर टू है। इसका एक लेक्चर हो चुका है और आज इसका लेक्चर सेकंड है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बता दूं, B S C six semester maths की तीन बुक लगी हुई हैं, जिसमें से एक बुक है न्यूमेरिकल एनालिसिस, जिसके लेक्चर्स कंप्लीट हो चुके हैं। अपने लेक्चर्स में मैं उस वीडियो सॉरी उस बुक को जितना कवर अप कर सकती थी मैंने कवर किया और उसके लेक्चर्स कंप्लीट किए। सो, अगर आपको उसके लेक्चर्स देखने हैं एन ए न्यूमेरिकल एनालिसिस के, तो आप मेरे मैं डिस्क्रिप्शन में बनी बनाई प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगी, आप वहां से जाकर मेरी वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। और आज हम इसकी दूसरी बुक पढ़ रहे हैं जिसका नेम है Operation Research, जिसको हम शॉर्ट में ओ आर कहते हैं। उसका ये लेक्चर नंबर सेकंड है, एक लेक्चर हो चुका है। चैप्टर नंबर इलेवन मैंने इसका सबसे पहले बताया है, because chapter number eleven काफ़ी अच्छा है और इससे क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं, लॉन्ग में क्वेश्चन इस चैप्टर से आ जाता है। तो इसका एक लेक्चर कंप्लीट हो चुका है, मैं आपको दिखा देती हूँ, जिसमें मैंने आपको मिनिमल assignment problem बताया था by Hungarian method. Hungarian method से मैंने यहाँ पर आपको assignment problem सॉल्व करना सिखाया था, मिनिमल assignment problem. और आज हम सीखेंगे Maximal assignment problem, ठीक है, जिसे हम मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम भी बोलते हैं। सो, उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन हम सीखेंगे और समझेंगे। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी, अगर आपने प्रीवियस का लेक्चर नहीं देखा है तो सबसे पहले वो देख लें, क्योंकि वो इस लेक्चर से काफ़ी लिंक करता है। मैक्सिमाइजेशन मिनिमम प्रॉब्लम का बिल्कुल सेम है, बस थोड़ा सा ही डिफरेंस है स्टार्टिंग में, बाकी पूरा क्वेश्चन का प्रोसेस वही है। तो आप अगर पहले वो वाला लेक्चर नहीं देखे हैं तो पहले वो देख लें, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्वेश्चन नोट कर देती हूँ, फिर आपको अच्छे से समझाती हूँ। सो, देखिएगा फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं। सो मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं, हम माइनस वन से मल्टीप्लाई कर करा देते हैं। जो पूरी आपको गिवन मैट्रिक्स होगी उसके सारे एलिमेंट्स की माइनस वन से मल्टीप्लाई करा देते हैं। यही बात मैंने यहाँ पर लिखी है, if the given assignment is maximum problem, it man it means अगर आपकी जो गिवन assignment प्रॉब्लम है वो कैसी है, मैक्सिमम है, मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम है, it will be convert, वो कन्वर्ट होगी किसमें, इनटू मिनिमाइजेशन। मिनिमाइजेशन में कन्वर्ट हो जाएगी। कैसे कन्वर्ट होगी, बाय मल्टीप्लाइंग माइनस के वन। It means जो मैट्रिक्स गिवन होगी उसके सारे एलिमेंट्स के हम माइनस के वन से मल्टीप्लाई कर देंगे और वो कन्वर्ट हो जाएगी मिनिमाइजेशन में। बस एक यही स्टेप है जो बड़ा हुआ है, माइनस वन से मल्टीप्लाई करने पर वो मिनिमाइजेशन में बन जाएगी और फिर पूरा क्वेश्चन पूरा का पूरी मैट्रिक्स इस तरह से सॉल्व हो जाएगी आपके प्रीवियस मेथड से। तो मैं आपको एक बार और बता देती हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। सो, मैं यहाँ पर देखिए जैसे लिखती हूँ, एक मैट्रिक्स नोट करती हूँ। यहाँ पर मैट्रिक्स है forty two thirty thirty twenty four thirty five twenty five twenty five twenty and twenty eight twenty twenty sixteen twenty eight twenty twenty sixteen and twenty one fifteen fifteen twelve fifteen fifteen twelve. ये गिवन मैट्रिक्स है क्वेश्चन की एंड इसको बोला है, यही बात बोली है मैंने, क्वेश्चन नोट नहीं किया है। क्वेश्चन में यही बोला है solve the maximization problem whose effectiveness matrix is, ये सेम क्वेश्चन यही है, सॉल्व the minimal के बदले लिखा है maximization assignment problem whose matrix is this. ठीक है, यहाँ पर लिखा है ए बी सी डी, यहाँ लिखा है first second third and fourth. ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम इसको सॉल्व करने के लिए, ये मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम है, इसको हमें मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम में कन्वर्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे। सो यहाँ लिखेंगे to convert it into minimization problem. ठीक है, सो मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम में हम इसको कन्वर्ट करेंगे कैसे, माइनस वन से मल्टीप्लाई करके। इस मैट्रिक्स के जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सबकी माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, सिंपल। देखिए किस तरह से होगी, जैसे इस सबकी मैं माइनस वन से करूँगी तो माइनस के फोर्टी टू, माइनस के थर्टी, माइनस के थर्टी एंड माइनस के ट्वेंटी फोर। फिर इसकी सबसे माइनस वन से मल्टीप्लाई करूँगी, माइनस के थर्टी फाइव, माइनस के ट्वेंटी फाइव, माइनस के ट्वेंटी फाइव एंड माइनस के ट्वेंटी। फिर अगेन माइनस के वन से मल्टीप्लाई, माइनस के ट्वेंटी एट, माइनस के ट्वेंटी, माइनस के ट्वेंटी एंड माइनस के सिक्सटीन। सारे एलिमेंट नेगेटिव हो जाएंगे पॉजिटिव से। ठीक है, minus minus fifteen and minus के ट्वेल्व। अगर यहाँ पर कोई एलिमेंट माइनस का होता और हम माइनस वन से मल्टीप्लाई करते तो वो पॉजिटिव हो जाता, माइनस माइनस प्लस होता है। तो इस तरह से हमने इस मैट्रिक्स को कन्वर्ट कर दिया है मिनिमल प्रॉब्लम में, मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम में। तो देखिए अब ये क्वेश्चन पूरा का पूरा पुराने प्रोसेस से ही सॉल्व होगा, मेरे प्रीवियस लेक्चर से ही, जैसा मैंने उसमें बताया था। ठीक है, तो मैं एक बार आपको दोबारा बता देती हूँ, क्वेश्चन रिवीजन करा देती हूँ जिससे अच्छा सा हो जाए। सो फर्स्ट स्टेप में हम क्या करते हैं, स्टेप फर्स्ट स्टेप फर्स्ट में हम क्या करते हैं, स्टेप फर्स्ट में करते हैं हम रो रिडक्शन, जो कि मैं बता चुकी हूँ कैसे होता है। दोबारा बताती हूँ, ध्यान से सुन लीजिए। रो रिडक्शन में क्या करते हैं, ये आपकी रोज़ होती हैं, row one, row two, row three and row four. ठीक है, R one, R two, R three and R four, ये होते हैं आपके column. C one, C two, इस तरह से अगर देखें, C three and C four.
ठीक है, ये आपके कॉलम होते हैं। तो अगर आप हॉरिजॉन्टल देखें तो रोज, वर्टिकल देखें तो कॉलम। सो रो रिडक्शन में क्या करते हैं, रो रिडक्शन में सबसे इन सब में सबसे छोटा एलिमेंट देखते हैं, सबसे छोटा एलिमेंट देखते हैं और उसमें से सारे एलिमेंट्स को माइनस कर देते हैं। ठीक है, उसमें से सारे एलिमेंट्स को माइनस कर करके लिखते रहते हैं। तो यहाँ पर सबसे छोटा एलिमेंट है माइनस का फोर्टी टू, because देखिए वैसे तो सबसे छोटा एलिमेंट ट्वेंटी वन है, लेकिन यहाँ पर नेगेटिव लगे हुए हैं, तो नेगेटिव में जो जितना बड़ा होता है वो उतना ही छोटा होता है, नेगेटिव में उल्टा होता है। यहाँ पर सबसे बड़ा क्या है, फोर्टी टू नेगेटिव का, तो जो नेगेटिव का सबसे बड़ा होता है वही सबसे छोटा होता है। तो यहाँ पर सबसे छोटा एलिमेंट क्या है, माइनस का फोर्टी टू। तो रो डिडक्शन में क्या करेंगे हम, इसको सब में से माइनस करेंगे। मैं बार बार बोल रही हूँ, अगर मेरा प्रीवियस का लेक्चर नहीं देखा है तो देख लीजिए, बहुत अच्छे से समझ में आएगा, उसमें मैंने और अच्छे से बताया है, कोशिश करूँगी इसमें भी और अच्छे से बता पाऊँ। तो माइनस के forty two minus forty two zero, ठीक है, thirty five minus forty two, जब हम माइनस करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो seven, twenty eight minus minus plus forty two, तो forty two minus twenty eight fourteen, forty two minus twenty one twenty one. अब इसमें देखेंगे, इसमें सबसे छोटा एलिमेंट क्या होगा, थर्टी, थर्टी एलिमेंट है, थर्टी में से thirty zero, twenty five five, twenty ten, fifteen fifteen. कुछ नहीं कर रही हूँ, माइनस कर रही हूँ सिंपल। इसमें सबसे छोटा एलिमेंट अगेन थर्टी, तो ज़ीरो फाइव टेन फिफ्टीन, इसमें सेम आएगा माइनस करने पर। अब इसमें देखिए सबसे छोटा एलिमेंट ट्वेंटी फोर, सो यहाँ ज़ीरो फोर, यहाँ पर एट एंड यहाँ पर ट्वेल्व। मैंने ये माइनस किया है, तो ये मेरा जो फर्स्ट स्टेप है कंप्लीट हो चुका है, जिसमें मैंने क्या कहा है, रो रिडक्शन, रो का सबसे छोटा एलिमेंट लेके सब में से एलिमेंट में से माइनस किया है। अब स्टेप सेकंड, स्टेप सेकंड क्या था, स्टेप सेकंड में करते हैं कॉलम रिडक्शन। कॉलम रिडक्शन अब की बार अभी हमने रो में देखा था, अब हम किस में देखेंगे, कॉलम वाइज देखेंगे। तो रो रिडक्शन हो चुका है, कॉलम रिडक्शन में कॉलम में देखिए, तो इस कॉलम में सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा है, अगेन फोर्टी टू। तो यहीं पर बना देती हूँ, forty two minus forty two zero, forty two minus thirty, ठीक है। जब इसमें से देखेंगे हम, इस वाले में, सॉरी इसमें से देखेंगे, ये तो कंप्लीट हो गई। अब इसमें से देखेंगे, इसमें से नहीं, इसमें ज़ीरो, यहाँ पर तो कोई एलिमेंट नहीं है, तो ज़ीरो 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 ऐसे एज it is आ जाएगा। फिर अगले स्टेप में देखिए यहाँ पर सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा है, फोर। अब नेगेटिव साइन नहीं है तो सबसे छोटा एलिमेंट फोर, तो सेवन में से फोर गया थ्री, सेवन फाइव में से फोर गया वन, फाइव में से फोर गया वन एंड फोर में से फोर गया ज़ीरो। मैं इसमें देख लिया था, इसमें देखते हैं। अब इसमें सबसे छोटा एलिमेंट टेन एट, एट है सबसे छोटा एलिमेंट, तो fourteen minus eight six, ten minus eight two, ten minus two eight, Eight minus eight zero. इसमें सबसे छोटा एलिमेंट कितना है, ट्वेल्व, तो twenty one minus twelve nine, fifteen minus twelve three, fifteen minus twelve three and twelve minus twelve zero. So ये आपका हो गया है कॉलम रिडक्शन। सो आपका स्टेप सेकंड भी कंप्लीट हो चुका है। इस तरह से ये क्वेश्चन होता है, इसका ये मेथड होता है जिसको हम Hungarian method भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, Hungarian method. अगर आप भूल जाएं तो साइड में लिख लें Hungarian method. कितनी बार बोल देते हैं कि solve this matrix by Hungarian method. अब बच्चा कंफ्यूज कि क्या करना है, तो उसको पता होना चाहिए कि जो हम प्रोसेस कर रहे हैं, ये जो मेथड का यूज़ कर रहे हैं, ये Hungarian method कहलाता है। सो, दो स्टेप हो चुके हैं जिसमें हमने row reduction and column reduction करा था। अब देखिए थर्ड स्टेप में क्या करते हैं। थर्ड स्टेप में करते हैं हम चेक। थर्ड स्टेप में हम चेक करते हैं कि हमारा जो assignment है, जो हमारा ये मैट्रिक्स है, ये assignment पॉसिबल है या नहीं। सो, यहाँ पर लिखते हैं, टेस्ट करते हैं, तो test whether assignment is possible और नॉट. तो हम ये चेक करेंगे कि हमारा जो assignment है, ये assignment problem है, पॉसिबल भी है या नहीं। तो देखिए कैसे चेक करते हैं, मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर में बहुत अच्छे से बताया है, दोबारा बता देती हूँ। ये जो आपने कॉलम रिडक्शन में मैट्रिक्स बनाई है, इसको सबसे पहले नोट कर लीजिएगा। तो मैं इसी को नोट कर रही हूँ जो मैंने कॉलम रिडक्शन में मैट्रिक्स मेरी बनकर आई है। थ्री वन वन ज़ीरो, यहाँ के सारे ज़ीरो थे। फिर थर्ड कॉलम है six two two zero and fourth column है नाइन थ्री थ्री ज़ीरो। अब क्या करते हैं, इसमें ध्यान से देखिएगा, हम देखते हैं कितनी लाइन हम ड्रॉ कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं ज़ीरो से। तो देखिए अगर मैं ऐसे देखूं तो मेरी कितनी लाइन हुई कवर, वन। हमें जो होता है ज़ीरो को कवर करके लाइन ड्रॉ करनी होती है। तो मैंने यहाँ पर ज़ीरो को कवर किया, एक लाइन ड्रॉ हो गई। यहाँ से कवर कर रही हूँ मैं, दूसरी लाइन ड्रॉ हो गई। देखा, हमें नंबर वाले नहीं कवर करने होते, हमें सिर्फ ज़ीरो वाले कवर करने होते हैं। जितने ज़ीरोज़ आ रहे हैं लाइन ड्रॉ करेंगे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। तो यहाँ पर मेरी हुई वन और यहाँ पर हुई मेरी टू, तो यहाँ पर मेरी टू लाइन्स ड्रॉ हो गई हैं। सो यहाँ पर टू लाइन्स ड्रॉ हो चुकी हैं। अब टू ड्रॉ लाइन्स ड्रॉ हो चुकी हैं। अगर यहाँ पर आपकी जो मैट्रिक्स है वो ध्यान से देखिए कितने की है, one two three four row है, फोर ही कॉलम्स हैं, ठीक है। One two three four columns and one two three four rows. तो फोर बाय फोर की मैट्रिक्स है, स्क्वायर मैट्रिक्स है आपकी, बैलेंस मैट्रिक्स है जिसे हम बोलते हैं। तो फोर बाय फोर की मैट्रिक्स है। अगर आपने यहाँ पर जितनी लाइंस ड्रॉ करी हैं और उसमें आपकी एक सेम आ जाती, मतलब आपकी यहाँ पर जितनी आपने यहाँ पर फोर लाइंस ड्रॉ करी होती ज़ीरो को कवर करके, तो आप यहाँ पर असाइन कर लेते ज़ीरोज़ को। समझ रहे हैं बात को? आप यहाँ पर असाइन कर लेते ज़ीरोज़ को।
और उसके इक्वल आ जाती या फिर उससे ज़्यादा आ जाती। फाइव लाइन ड्रॉ करते जैसा हमने प्रीवियस लेक्चर में करा था। यहाँ पर प्रीवियस लेक्चर में हमने ड्रॉ करा था, यहाँ पे फाइव लाइन्स बन रही थी, फोर बाय फोर की मैट्रिक्स थी, तो आपका assignment problem क्या थी, पॉसिबल थी, तो हमने यहाँ पर ज़ीरो असाइन करना शुरू कर दिया था। बट यहाँ पर नहीं आ रहा है, यहाँ पर फोर बाय फोर की तो मैट्रिक्स है लेकिन ना तो फोर आ रहा है, ना इक्वल आ रहा है, ना उससे ज़्यादा आ रहा है। फाइव भी लाइन्स ड्रॉ नहीं हो रही, केवल और केवल टू लाइन्स ड्रॉ हो रही हैं, यानी कि बहुत ही कम ड्रॉ हो रही हैं। तो यहाँ पर आपका assignment पॉसिबल नहीं है, और जब पॉसिबल नहीं होता तो पूरी की पूरी कंडीशन चेंज हो जाती है और हमारा प्रोसेस बढ़ जाता है। अब प्रोसेस बढ़ेगा कैसे, देखिए क्या करते हैं हम, अब ध्यान से देखिएगा कि इसमें करते क्या है। अब हम यहाँ पर देखेंगे, आपको बनाना है, आप यहाँ लिख लीजिए, ये स्टेप था आपका थर्ड, ठीक है। स्टेप फोर में आप क्या करेंगे, स्टेप फोर में आपको यहाँ पर assignment बनाना है ना, जीरो assignment पॉसिबल करना है, तो हम यहाँ लिखेंगे to make zero assignment possible. हमको कुछ ऐसा करना है कि आपका यहाँ पर assignment पॉसिबल हो जाए, तो उसके लिए क्या करते हैं, कुछ स्टेप्स करते हैं जो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ। एक स्टेप करते हैं smallest element in uncovered element, ठीक है। हमको सबसे पहले क्या देखना होता है, स्मॉलेस्ट एलिमेंट देखना होता है जो अनकवर्ड है उसमें से, smallest element in uncovered element, ठीक है। सो हम देखेंगे इसमें अनकवर्ड कौन सा है, तो अनकवर्ड वाले एलिमेंट्स ही हैं, तो इनमें ये अनकवर्ड वाले एलिमेंट हैं three six nine one two three one two three, ये अनकवर्ड है, मतलब कवर नहीं है, ये वाले कवर हैं। तो इसमें से सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट कौन सा है, वन। यहाँ पर भी वन है, यहाँ पर भी वन है, तो कोई सा भी वन ले सकते हैं। अब ये जो वन है सबसे पहले हमने देख लिया, तो हमने ये देखना है, तो आप यहाँ ले सकते हैं see smallest element in uncovered element, हमने देख लिया। उसके बाद सब्ट्रैक्ट इन अनकवर्ड एलिमेंट है ना, तो हम लिख सकते हैं and then subtract in uncovered. इनको सब्ट्रैक्ट करना है अनकवर्ड वाले एलिमेंट्स में से, यानी कि थ्री में से वन गया टू, सिक्स में से वन गया फाइव, नाइन में से वन गया एट, वन में से वन गया जीरो, वन में से वन गया जीरो, टू में से वन गया वन, टू में से वन गया वन, थ्री में से वन गया टू, थ्री में से वन गया टू। ये सारे एलिमेंट्स से आपको माइनस करना है वो छोटा वाला एलिमेंट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखना है no change intersection, no change intersection element, ऐसे लिख सकते हैं। मतलब इंटरसेक्शन एलिमेंट कौन सा है जो इंटरसेक्ट कर रहा हो, तो इंटरसेक्शन एलिमेंट है ये वाला जीरो, ये और ये इसको इंटरसेक्ट कर रहा है, ये वाला चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो इंटरसेक्शन में हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। देखिए अब यहाँ पे लिखते हैं इंटरसेक्शन वाला जो है इसको ब्रैकेट में लिख लीजिए, आप भूल ना जाएं कि ये साइन है क्या, इंटरसेक्शन बोलते हैं इसको। इंटरसेक्शन ऐड, इंटरसेक्शन में आपको वो ऐड करना है। मैंने ऐसी लैंग्वेज में लिख दिया है, प्रॉपर लैंग्वेज में नहीं लिखा है, बस हिंट के लिखा है। इंटरसेक्शन में आपको ऐड करना है वो स्मॉलेस्ट एलिमेंट कितना है यहाँ पर वन, तो जीरो में वन ऐड करेंगे वन। क्लियर। ये फोर स्टेप हैं जो आपको ज़रूर बनाने होंगे, क्योंकि आपको यहाँ पर ज़ीरो assignment पॉसिबल करना है। अगर यहीं पर आपका पॉसिबल हो जाता तो इतना प्रोसेस नहीं होता, आप असाइन कर देते ज़ीरोज़ को, बट आपका यहाँ पर कम आ रहा है तो ये सारे स्टेप्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे। चलिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर जो लाइंस ड्रॉ करी थी उनको लाइंस ड्रॉ कर ली हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर सी स्मॉलेस्ट एलिमेंट भी देख चुकी हूँ। अब मैं सब्ट्रैक्ट करती हूँ अनकवर्ड एलिमेंट्स में से, तो फटाफट मैं यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करूँगी। देखिए कैसे, आ, ये वाले तो ऐसी हैं अनकवर्ड वाले, और यहाँ पर मैंने क्या करा है, इंटरसेक्शन में ऐड करना है, कितना स्मॉलेस्ट एलिमेंट कितना है वन। बाकी इसमें से जब मैं लेस करूँगी टू बचेगा, यहाँ ज़ीरो, यहाँ ज़ीरो, यहाँ पर zero as it is, five one one eight two two, subtract करके लिख दिया है मैंने ज़ीरो ज़ीरो। सो ये मेरा एक स्टेप हो चुका है जिसको मैं स्टेप फाइव बोल सकती हूँ, जिसमें मैंने सब्ट्रैक्ट करा है स्मॉलेस्ट एलिमेंट को जो कि अनकवर्ड था। अब माइनस करने के बाद अब देखिए आप फिर से ज़ीरो बनाइए, तो अगर मैं ज़ीरो बनाऊंगी तो देखिए अगेन अगर मैं बनाती हूँ तो one line, two line and three line. अब की बार मेरी कितनी लाइंस बन रही हैं, थ्री लाइंस बन रही हैं, थ्री लाइंस बन रही हैं। ठीक है भाई, ठीक है। फिर से वही प्रोसेस करते हैं, क्योंकि आपको सेम करना है ना, फोर बाय फोर की करनी है, सेम तो कर लें तभी तो हम असाइन करेंगे ज़ीरो, तो हम फिर से वही करेंगे। अब सबसे छोटा एलिमेंट कितना है, अब यहाँ पर देखिए ये जो प्रोसेस है ये रिपीट होता रहेगा जब तक जब तक कि आपकी फोर बाय फोर की जो मैट्रिक्स है वो सेम नहीं आ जाती, मतलब फोर लाइंस ड्रॉ नहीं हो जाती। फोर बाय फोर की मैट्रिक्स है, फोर लाइंस ड्रॉ नहीं होंगी जब तक हम करते रहेंगे। तो अगेन हम क्या करेंगे, इसमें स्मॉलेस्ट एलिमेंट देखिए जो अनकवर्ड है, two five eight two two one one, ये सारे अनकवर्ड एलिमेंट हैं। इसमें सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट कौन सा है, वन। वन सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट है, तो अनकवर्ड में से स्मॉलेस्ट एलिमेंट माइनस करेंगे और साथ ही साथ इंटरसेक्शन वाले एलिमेंट में ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए जीरो जीरो जीरो, यहाँ पर मैं वन और ऐड करूँगी कितना हो जाएगा टू। मेरे हिसाब से कोई डाउट नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी कोई डाउट हो तो मुझे बता दीजिए। यहाँ पर लिख दीजिए स्टेप सिक्स यहाँ पर, तो आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। ठीक है, अब हमने यहाँ पर जीरो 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 टू, यहाँ पर टू हो गया, यहाँ पर देखिए वन, टू में से वन गया one, zero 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 as it is हैं, क्योंकि हमें कवर्ड वालों को कुछ नहीं करना है। अब अनकवर्ड वाले में से फिर से वही स्मॉलेस्ट एलिमेंट माइनस करना है, five minus one four, one minus one zero, one minus one zero zero. देखिए जीरो बन, बनते जाना है धीरे धीरे, इसमें कम थे जीरो, इसमें और ज़्यादा होगा, इसमें और ज़्यादा होगा। ठीक है, एट में से वन गया सेवन, टू में से वन गया वन, टू में से वन गया one, zero as it is है because ये कवर्ड है। अब देखिए यहाँ पर आप लाइन ड्रॉ करके देख लीजिए कितने जीरो बन रहे हैं आपके। सो देखिए अगर आप यहाँ पे कवर करेंगे one two three, three line draw हो गई, एक फोर। अब कितनी लाइन्स आपकी ड्रॉ हो चुकी हैं यहाँ पर, फोर। अब काम हो गया हमारा, फोर बाय फोर की मैट्रिक्स थी, फोर आपकी लाइंस ड्रॉ हो चुकी हैं। अब हम यहाँ पर जो आपका assignment है वो पॉसिबल हो गया है, आप यहाँ पर लिख सकते हैं hence assignment problem is possible. जब पॉसिबल हो गई है तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर ज़ीरो असाइन करते हैं। तो वो नेक्स्ट पेज पर बताती हूँ आपको ज़ीरो कैसे असाइन करते हैं, ठीक है। मैंने प्रीवियस वाले लेक्चर में भी बहुत अच्छे से बताया है कि ज़ीरो कैसे असाइन करते हैं। स्टेप सेवन आ गया आपका, इसमें स्टेप बढ़ गए। प्रीवियस वाले में आपके फोर स्टेप में काम हो गया था क्योंकि वहाँ पर आपके यहीं पर सेम आ गई थी, आ, सेम आ गई थी या ज़्यादा आ गई थी आपकी lines draw, number of lines जो हमने ड्रॉ की थी, तो वहीं पर हमने असाइन कर लिए थे ज़ीरो। तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ गई, सबसे पहले आपको यहाँ पर बनाने पड़ेगा। तो लिखेंगे to assign single zero element. अब देखिए ज़ीरो कैसे असाइन करते हैं वो मैं आपको सिखा देती हूँ। सो, सबसे पहले आप अपनी मैट्रिक्स ऐसे ही कि ऐसे ही उतार लीजिएगा जो बनकर आई है। Zero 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 two, zero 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 two and one zero zero, one zero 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 and four zero zero, four zero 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 and last one seven one one zero. ये मैंने ज़ीरोस, ये मैंने मैट्रिक्स बना दी है जो हमारी बनी हुई थी। अब इस पर करते हैं ज़ीरो असाइन। तो कैसे करते हैं देखिए, हम यहाँ से करेंगे। सबसे पहले हमने वाला ज़ीरो लिया, तो ज़ीरो जब असाइन करते हैं तो ऐसे करके स्क्वायर बॉक्स बना लेते हैं और इसके अलोंग जितने भी ज़ीरो होते हैं, इस ज़ीरो के फ्रंट में जितने भी ज़ीरो होते हैं उनको कैंसिल आउट करते हैं। तो ये वाला ज़ीरो गया, ये वाला ज़ीरो गया, यहाँ पर ज़ीरो है नहीं, ना ही यहाँ पर ज़ीरो है। सो, हमने फर्स्ट वाला ज़ीरो असाइन किया, ये सारे ज़ीरो कैंसिल। अब हमने सेकंड वाला ज़ीरो असाइन किया, जब सेकंड वाला ज़ीरो असाइन करेंगे तो फिर ये वाला कैंसिल ज़ीरो एंड ये वाला ज़ीरो कैंसिल, ये वाला ज़ीरो कैंसिल, ये वाला ज़ीरो कैंसिल। फिर हम थर्ड वाला ज़ीरो असाइन करेंगे, तो अब की बार हम ये वाला ना लेके ये वाला ज़ीरो असाइन करते हैं, तो ये वाला कैंसिल, ये वाला कैंसिल, मतलब इस ज़ीरो के अलोंग जो ज़ीरोज़ होंगे, ठीक है, इस ज़ीरो के फ्रंट में जो ज़ीरो होंगे, तो यहाँ पर ज़ीरो है, यहाँ पर ज़ीरो है, ये कैंसिल, इसके सामने कोई नहीं है। फिर ये वाला ज़ीरो असाइन करेंगे, यहाँ पर कोई ज़ीरो नहीं है और इधर के पहले ही कैंसिल है, तो ये ज़ीरो कैंसिल हो गया। सो हमने ये कर लिया। यहाँ पर लिख लीजिए ए बी सी डी जो लिखा हुआ था यहाँ, first second third and fourth, ये लिख लिया। अब देखिए इसको कैसे लिखते हैं, इसको कैसे एलोकेट करते हैं। तो इसको एलोकेट करने के लिए ऐसे लिखते हैं, हमने ज़ीरो असाइन किया ए फर्स्ट पर, ए फर्स्ट पर, फिर बी सेकंड पर, फिर बी सेकंड पर एलोकेट है। इसकी एलोकेशन देख रहे हैं हम किस तरह से है। सी थर्ड पर है और डी फोर्थ पर है, डी फोर्थ पर है। अच्छा, अब तो बिल्कुल सेम टू सेम आया है, आप कोई और भी ज़ीरो असाइन कर सकते हैं। आप हो सकता है कि पहले आप ये वाले ज़ीरो असाइन ना करके पहले ये वाला ज़ीरो असाइन कर लेते हैं, फिर कैंसिल आउट कर लेते हैं। तो कोई सा भी ज़ीरो पहले असाइन कर सकते हैं जिससे मैक्सिमम आप ज़ीरो कैंसिल आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप कोई सा भी ज़ीरो ऐसा असाइन कीजिए जिससे आपके ज़्यादा से ज़्यादा ज़ीरो कट रहा हो। अब ये लिखने के बाद इसको कैसे देखते हैं, अभी अभी हमारा सॉल्व नहीं हुआ, अभी थोड़ा सा काम और बाकी है। ए फर्स्ट, तो आपको जो गिवन मैट्रिक्स है सबसे पहले उसे देखना है। ए फर्स्ट पर कितनी वैल्यू है, फोर्टी टू, तो आपको यहाँ पर लिखना है फोर्टी टू प्लस ऐड करते जाना है B second, B second given matrix में देखेंगे बी सेकंड पे कितनी वैल्यू है, ट्वेंटी फाइव, तो आप लिख देंगे plus twenty five plus C third, C third पर कितनी वैल्यू है, सी थर्ड पर ट्वेंटी, तो आप लिख देंगे plus twenty and last one D four, D four पर कितनी वैल्यू है, ट्वेल्व, तो आप यहाँ लिख देंगे ट्वेल्व। और इन सबको जब ऐड करेंगे तो इन सबको ऐड करने पर आंसर आएगा नाइन्टी नाइन। सो ये आपका आंसर आ चुका है, हमारी assignment problem सॉल्व हो चुकी है जो कि मैक्सिमल थी, हमने इसको मिनिमम बनाया कैसे, बाय मल्टीप्लाइंग माइनस वन, और फिर जब ये मिनिमल हो गई तो हमने रो रिडक्शन करा, कॉलम रिडक्शन करा, assignment ज़ीरो किया, देखा कि ये पॉसिबल है नहीं है, assignment नहीं था, होता तो डायरेक्ट हम ज़ीरो असाइन करते, ये वाला स्टेप करते जैसे कि हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में करा था। वो ज़ीरो उसमें जो assignment problem थी वो पॉसिबल थी, तो इसी वजह से हमने वहाँ पर डायरेक्ट ज़ीरो असाइन किया। यहाँ पर पॉसिबल नहीं थी तो हमको थोड़ा सा प्रोसेस और करना पड़ा, फिर उसके बाद हमारा आ गया, फिर हमने यहाँ पर एलोकेशंस लगा दी, एलोकेट कर दिया। तो आप यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं हेंस assignment, ये वाले स्टेप करने से पहले आप लिख भी सकते हैं हेंस assignment एलोकेट are, ये एलोकेशन लिखी है तो आप यहाँ पर थोड़ी सी लैंग्वेज भी लिख सकते हैं। सो, इस क्वेश्चन काफ़ी लेंदी था इसका, लेकिन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, समझ में आ जाता है। लेकिन फिर भी कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, वो डाउट मैं आपका क्लियर कर दूंगी, ठीक है। और अगर आप कहीं भी कोई और ज़ीरो पहले असाइन करते हो फिर भी ऐसे सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर सेम आएगा, ये नहीं है कि आंसर अलग आए, ठीक है। Thank you friends for watching my video. Please share, like and comment more more more. Radhe Radhe friends.